नमस्कार, कैब Financial Services में मैं सीए Rakesh Roshan आपका फिर से स्वागत करता हूँ। आइए आज हम लोग डिस्कस करेंगे TDS के बारे में। ये TDS होता क्या है, TAX DEDUCTED AT SOURCE, उसके बारे में थोड़ा सा आइडिया हम लेने का कोशिश करेंगे। देखिए, आप लोग सब लोग कोई ना कोई फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस करते हैं, आप कहीं ना कहीं अपने इनकम को जनरेट करते हैं और आपने सुना भी होगा कि मेरा TDS कट गया, मुझे TDS फाइल करना है। तो उसके बारे में थोड़ा सा आज हम जानकारी लेंगे कि ये TDS वाकई होता क्या है, ये कैसे इसका प्रोसीजर होता है, कैसे आपका अगर TDS कटा हुआ है तो क्या आप उसको वापस ले सकते हैं। आइए कुछ एग्जाम्पल के माध्यम से हम इसको समझने का कोशिश करते हैं। देखिए, मान लेते हैं कि आप कहीं पे वर्क कर रहे हैं। मैंने एग्जाम्पल के लिए आपको दिया कि मान लेते हैं आप ऐसे कंपनी में काम कर रहे हैं एज ए कमीशन एजेंट जिसका नाम है सहारा इंडिया या एलआईसी ऑफ इंडिया। तो वहां पे बहुत सारे वर्कर हैं, उसमें से एक वर्कर है जिनका हम एग्जाम्पल लेके चल रहे हैं आज। मान लेते हैं ये एक मिस्टर श्याम लाल प्रसाद हैं, मिस्टर श्याम लाल प्रसाद ये एक अभिकर्ता हैं सहारा इंडिया परिवार में और मान लेते हैं इनका रैंकिंग है सी एफ एम रॉयल 5। ठीक है, अब ये जी तोड़ मेहनत करके यहाँ पे काम करते हैं, हाँ नहीं, इनका काम है कि जो भी कंपनी से जुड़े हुए सम्मानित जमा करता है उनके पैसे को यहाँ पे जमा करवाना, उनका क्लेम सेटल करवाना, जो भी काम है वो करते हैं। अब ये जो काम करते हैं यहाँ पे कंपनी इनको फल रूपी स्वरूप कमीशन प्रदान करती है। ये काम करने के बदले में इनको जो फल मिलता है वो कमीशन के रूप में मिलता है। ठीक है, अब इन्होंने देखा कि कमीशन मुझे मिला लेकिन कुछ उसका हिस्सा कट के मुझे मिला। ठीक है, अब एग्जाम्पल के तौर पे हम देखते हैं, अगर ध्यान से आप देखिएगा तो मान लेते हैं कि अभी आपका साल खत्म हुआ 2019 से लेकर 2020 और मिस्टर श्यामलाल ने अपना स्टेटमेंट चेक किया कमीशन का, तो देखा कि पूरे साल में मान लेते हैं 2,50,000 का कमीशन इनका बना। ठीक है, अब कमीशन जो बना 2,50,000 ये कहां से आएगा? कंपनी इनको देगी। ठीक है, अब कंपनी 2,50,000 का कमीशन इनको जो देगी उसके दो हिस्से करेगी। पहला हिस्सा क्या करेगी, इनको दे देगी, और उस दूसरा हिस्सा क्या करेगी, वो कट कर लेगी। मान लेते हैं कि इन्होंने 10% डिडक्ट कर लिया, तो 2,50,000 का 10% 25,000 हुआ, बाकी बैलेंस कितना बच गया, 2,25,000।
अब कंपनी ने क्या किया, ये 2,25,000 चेक से इनको पेमेंट कर दिया। बाकी का 25,000 क्या किया, वो 25,000 अपने पास रखा और उसका क्या प्रोसीजर कर किया वो एक बार देख लीजिए। 25,000 को क्या किया कंपनी ने, अपने पास रख लिया और इसको एक समय निर्धारित है उसके हिसाब से गवर्नमेंट के खाते में जमा करा दिया। अब यही जो गवर्नमेंट के पास जमा कराया पोर्शन जो काट के, इसी को हम लोग बोलते हैं TDS. अब पैसा किसका है, ये पैसा है मिस्टर श्यामलाल प्रसाद का, और कंपनी ने कहां पे जमा करा दिया, गवर्नमेंट के खाते में। अब ऐसा क्यों है, उसके पीछे का कारण अगर देख लेंगे हम लोग तो बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। देखिए, कंपनी के पास जो भी बहुत सारे ऐसे अभिकर्ता होंगे, एजेंट होंगे, उनको पेमेंट करना है तो गवर्नमेंट कहती है कि आपके पास जितने भी कमीशन होंगे, कंपनी के हिसाब से क्या है, ये खर्चा है, एक्सपेंसेस है। तो गवर्नमेंट ने एक रूल बनाया कि देखिए भाई साहब, अगर आप कोई भी खर्चा करोगे, अगर उस खर्चे पे अगर आपने TDS नहीं काटा तो वो खर्चा आपको हम अलाउ नहीं करेंगे। मतलब आपका जो इनकम होगा उसमें से जो खर्चे को आप घटाने का कोशिश करोगे, अगर आपने TDS नहीं काटा है तो हम ये खर्चा आपका मानेंगे नहीं। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि कंपनी जो पे कर रही है मिस्टर श्यामलाल प्रसाद को, तो क्या इनकी लायबिलिटी है कि नहीं कि ये अपना इनकम टैक्स रिटर्न भरे। गवर्नमेंट ने सोचा कि चलिए मिस्टर श्यामलाल प्रसाद आएंगे और अपना ITR फाइल करेंगे, बट अगर कंपनी ने ये TDS काटा ही नहीं तो हो सकता है कि मिस्टर श्यामलाल प्रसाद अपना इनकम टैक्स रिटर्न भरे ही नहीं। तो गवर्नमेंट ने एक ट्रैकिंग के लिए एक सिस्टम बना दिया कि जो कंपनी किसी को पेमेंट करेगी उसमें से कुछ पोर्शन काट के आपको गवर्नमेंट के खाते में जमा करा देगी। हाँ, अब ये देखेंगे कि मिस्टर श्यामलाल प्रसाद की आय अगर 2,50,000 से कम है तो इनका टैक्स नहीं लगना है, तो ये अपना इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करेंगे और इस TDS को वो क्लेम कर लेंगे। अब इनको क्लेम करने का जो प्रोसीजरल है पार्ट है वो देखिए कि कैसे हम लोग क्लेम कर सकते हैं, कंपनी को क्या काम करना है और मिस्टर श्यामलाल प्रसाद को क्या काम करना है। आइए देखते हैं। जब क्या होगा कि जब भी कंपनी पैसा डिडक्ट करेगी तो पूरे साल का हिसाब किताब जो है एक फॉर्म 16 जो है, फॉर्म 16 में किनको देगी, <clears throat> मिस्टर श्यामलाल प्रसाद को, और ये बताएगी कि देखिए साहब आपका पूरे साल का, मान लेते हैं ये साल है 2020-21 और इस साल में आपका पूरा जो पैसा है आपको कमीशन मिला 2,50,000 का, और उस पर हमने पैसा काटा था पच्चीस हजार, ठीक है। तो ये आपको एक सर्टिफिकेट देगी, जिसको नॉर्मली लोग TDS सर्टिफिकेट भी बोलते हैं। इसमें ध्यान देने वाला बात यह है कि ये सर्टिफिकेट पहले मैनुअल हुआ करता था, लेकिन अब ये ऑनलाइन होना जरूरी है। ऐसा इसलिए क्योंकि जब तक ये ऑनलाइन नहीं होगा, आपके खाते में TDS का अमाउंट नहीं शो होगा, तब तक आप उसका रिफंड क्लेम नहीं कर सकते हैं। इसलिए ऑनलाइन होना जरूरी है। आप इधर ध्यान से देखेंगे तो ये पहले मैनुअल वाला सिस्टम था जो कि अब खत्म हो चुका है। अब ये ऑनलाइन वाला फॉर्म 16 जो कि T R A C E T D S trace के नाम से शो होता रहेगा, ये फिगर आपको दिखेगा। अगर ऐसा सर्टिफिकेट आपको दिखता है तो ये मान के चलिए कि आपका सही TDS सर्टिफिकेट है। अगर मैनुअल है तो बस मैनुअल सर्टिफिकेट इशू करा देने से कोई काम नहीं होगा। अगर ऐसा सर्टिफिकेट आपको जैसे ही इशू होगा तो आप अपने पैन में लॉगिन करवाएंगे जो भी आपके इनकम टैक्स रिटर्न भरने वाले हैं, और आप चेक करेंगे कि आपका जो 26 एस है वहां पे वो पैसा दिखाना शुरू कर देगा। अगर ऐसा नहीं हुआ तो आप फिर इस पैसे को रिफंड क्लेम नहीं कर सकते हैं। तो सिचुएशन कुछ ऐसा होगा कि कंपनी ने आपको एटीएम कार्ड तो पकड़ा दिया बट आपके खाते में बैलेंस ही नहीं है, तो क्या आप कैश का विड्रॉल कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। तो इस सिचुएशन में आपको कंपनी से क्रॉस्पोंडेंस करना पड़ेगा, पत्राचार करना पड़ेगा कि साहब आपने मेरा जो पच्चीस हजार का TDS डिडक्ट किया है उसके बदले में मुझे ऑनलाइन TDS सर्टिफिकेट दे दीजिए ताकि मैं अपना ITR फाइल कर सकूं। एक सिचुएशन और भी ध्यान देंगे आप, अगर कंपनी ने ये पैसा आपके 26 एस में नहीं रिफ्लेक्ट करवाया तो ये टैक्स आपको दोबारा जमा करना पड़ सकता है। तो आशा है आप लोगों को TDS के बारे में थोड़ा सा जानकारी मिला होगा, ठीक है। चलिए अब ऐसे ही कुछ वीडियो के साथ हम फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक आप इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जैसे ही कोई नया वीडियो आए आप तक इंस्टेंट नोटिफिकेशन मिल जाए, ताकि आप उस वीडियो को देखकर लाभान्वित हो सके। तब तक के लिए मुझे विदा दीजिए। जय हिंद।